नागरिकता संशोधन बिल को लेकर संजय राउत का ट्वीट सामने आया। अवैध घुसपैठियों को बाहर निकाला जाना चाहिए, अप्रवासी हिंदुओं को नागरिकता दी जानी चाहिए, लेकिन @AmitShah चलो वोट बैंक बनाने के आरोपों को आराम दें और उन्हें वोटिंग अधिकार ना दें। क्या कहते हैं ये सवाल संजय राउत की तरफ से ये ट्वीट के जरिए। और साथ ही उन्होंने कहा कि पंडितों के बारे में क्या वो article370 हटाए जाने के बाद वापस कश्मीर चले गए हैं। तो नागरिकता संशोधन बिल को लेकर संजय राउत की तरफ से ये ट्वीट जो हम आपको तस्वीर में दिखा रहे हैं, अवैध घुसपैठियों को बाहर निकाला जाना चाहिए। आपको बता दें कि इस बिल का समर्थन जो है वो शिवसेना कर रही है। तो चलो वोट बैंक बनाने के आरोपों को आराम दे, ये ट्वीट। तो क्या 370 को हटाए जाने के बाद कश्मीर पंडित वापस चले गए हैं? ये कहीं ना कहीं जहां एक तरफ इस बिल को लेकर समर्थन दिखाया है संजय राउत ने शिवसेना की तरफ से, तो वहीं दूसरी तरफ amitshah पर निशाना भी उन्होंने साधा। उन्होंने कहा कि article370 हटाए जाने के बाद क्या कश्मीरी पंडित वापस चले गए? तो क्या इस सवाल के साथ सीधे तौर पर बीजेपी पर तंज भी उन्होंने कसा है। तो नागरिकता संशोधन बिल को लेकर संजय राउत का ये ट्वीट जो हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं, तो अवैध घुसपैठियों को बाहर निकाला जाना चाहिए, अप्रवासी हिंदुओं को नागरिकता दी जानी चाहिए। तो यहां पर साफ तौर पर इस बिल का समर्थन उन्होंने किया है, लेकिन सीधे तौर पर उन्होंने amitshah और बीजेपी पर निशाना भी साधा कि कहा कि article370 हटाने के बाद क्या कश्मीरी पंडित कश्मीर चले गए हैं, क्योंकि जिस तरह से article370 NRC को लेकर बड़ा दाव बीजेपी सरकार की तरफ से चला गया है, उसके बाद उन्होंने उस पर तंज भी जरूर कसा, लेकिन शिवसेना इस बिल का समर्थन कर रही है।